हाई फ्रेंज, लास्ट क्लास में अम लोग सीख चुके हैं मैं भूखा हो या भूखी हो इसको खनड़ा में नान हसीवागी दिनी बोलते हैं हसीवागी देने किताब योशन हो गया, आम स्पोखन में बोलेंगे हसीवागी दिनी इसी को नेगेटिव सेंटर्स में बोलना है, मैं भूखा नहीं हूँ या भूखी नहीं हूँ, मैं नान न लगिय है इसको खसी दिल्ला बोलते हैं मुझे बूख लगी है इसको नान हसीवागी देन इसको बोलेंगे असिवागिदे ननगे हसिवागिदे बोलें ननगे हसिवागिदे अत्वा ननगे होटे हसवागिदे इसको ननगे होटे हसवागिदे इसको ननगे हसवागिदे इसको ननगे होटे हसवागिदे इसको ननगे हसवागिदे इसको ननगे हसवागिदे इसको मुझे बूख नहीं लगी है इसको आप ननगे हसिविला ऐसे भी बोल सकते हैं मुझे बूख लग रही है इसको ननगे हसिविला ऐसे भी बोल सकते हैं मुझे बूख नहीं लग रही है इसको ननगे हसिविला ऐसे भी बोल सकते हैं मुझे प्यास लगी है इसको बायारी के बोल सकते हैं बायारी के यागी इसको आप बोल सकते हैं मुझे बूख ननगे बायारी के यागी दे बोल सकते हैं ननगे बायार के आगुति दे अत्वा ननगे बायार के अनिस्ति दे भी आप बोल सकते हैं ननगे बायार के आगुति दे इसको आप लोकल अक्सन में बोलेंगे ननगे बायार के आगुति दे अत्वा ननगे बायार के अनिस्ति दे भी बोल सकते हैं अनिस्ति दे मुझे प्यास लग रही है नन्रके बायर के आगँ दे इसको नगेटिफ सेंटेंस में बोला है मुझे प्यास नहीं लगी है, इसको आगिला, मुझे प्यास नहीं लगी है, इसको आगिला, मुझे प्यास नहीं लगी है, इसको कनड़ा में बोलेंगे, नंगे बायर के आगिला, इसको भी आप जोड़के बोल सकते हैं, नंगे बायर के आगिला, नंगे बायर के आगिला, म इसी को negative sentence में बोला है मुझे प्यास नहीं लग रही है I am not feeling thirsty इधर मुझे नन के प्यास नहीं लग रही है इसको आगुतिला अथ्वा अनिसुतिला मुझे प्यास नहीं लग रही है नन के बायार के अनसुतिला भी बोल सकते है अनिसुतिला इसको आगुतिला इसको बोलेंगे अक्तिला ननगे बायार के अनसुतिला भी बोल सकते है रमेश चला गया चला गया क्या उसकते है चले जाओ, होरटु होगु बोलते है, जाओ होगु, चले जाओ, होरटु होगु, चला गया क्या, आम एकोचन पुलिंग में प्रशन पोच रहे हैं, चला गया क्या, इसको होरटु होधना बोलते है, आम पुलिंग में इधर नाका इस्तमाल करते है, होरटु होधना, Ramesh, office चला गया क्या? Ramesh, office के hot item बोलता है इदर hot item हम pulling एक ऊचन में इस्तिमाल करता है Ramesh, चला गया क्या? Ramesh, hot item बोलता है इसको, कछा अचला वे इस फ्रम पूचिसल, वे लाका इस्तिमाल करता है पुलिंग में ना, स्ट्रिलिंग में ला, चली गई क्या, होरटु हो दला, इसको हम जोड के बोलेंगे, होटो दला, गीता चली गई क्या, गीता होटो दला, गीता गर चली गई क्या, गीता मनेगे होटो दला, गीता ओफिस चली गई क्या, गीता ओफिस के होटो दला बोलते है पापा चले गय क्या भापा बोलते है चले गय क्या इसको खुरतू खुदरा बोलते है यह अब रेस्पेक्ट से नहीं तो बहुचन में बोलते समय इधर राखा इस्तमाल करता है इधर पुलिंग में ना एकोचन पुलिंग में ना एकोचन स्ट्रिलिंग में ला इधर बहुचन में नहीं तो रेस्पेक्ट से राखा इस्तमाल करता है चले गये क्या खोरटो होदरा इ अप्पा मार्केट के होटोद्र बोलते है, यदि उत्तर देना है, रमेश चला गया है, इधर चला गया है, खोरटु होगिद्दाने बोलते है, इसको लोकल अक्षिन में बोलते है, होटोगिद्दाने, इधर उ मात्र स्किप करेंगे, बोलेंगे होटोगिद्दाने, चला ग गर चला गया है, रमेश मनेगे होटो की दाने, रमेश ओफिस चला गया है, रमेश ओफिस के होटो की दाने बोलते हैं, इसी तरह गीता चली गई है, इधर चली गई है, खोरटो होगी दाले बोलते हैं, खोरटो होगी दाले इसको हम स्पोकल में बोलेंगे होटो की दाले, इ गीता मने के होटोगी दाले, गीता ओफिस चली गई है, गीता ओफिस के होटोगी दाले बोलते हैं, इसी तरह चले गए हैं, पापा चले गए हैं, इधर चले गए हैं, खोरटु होगी दाले बोलते हैं, इधर देखिये, पुलिंग एक उचन में होगी दाने, इधर होगी दा में चले गए है खोरटो होगी दारे इसको बोलेंगे होटो की दारे इधर भी होटो की दारे इधर भी आप ओमात्र स्किप करेंगे बोलेंगे होटो की दारे चला गया है होटो की दारे चले गए है होटो की दारे चले गए है होटो की दारे पापा ओफिस चले गए है अपप पापा ओफिस के होटों की दरे, पापा मार्केट चले गए हैं, अपा मार्केट के होटों की दरे बोलते हैं, एदि नेगेटिव सेंटेस भी बोलना है, रमेश नहीं गया है, इधर नहीं गया है, फोगलिला बोलते हैं, गीता नहीं गई है, इधर नहीं गई है, इसको भी हो तो तीनों को होगलिला, फुलिंग में हो, स्ट्रिलिंग में हो, या रस्पेक्ट से नहीं तबहू अचन में, इधर नहीं गया है, नहीं गई है, इसको होगलिला बोलता है, होगलिला इसको बोलेंगे होगलिला, रमेश गर नहीं गया है, रमेश मानेगे होगलिला, गीता पाप मार्केट के होगलिला बोलते हैं, तो तीनों को नहीं गया है, नहीं गई है, इसको भूगलिला बोलते हैं इतना समझ में आगी होगा, इस अब simple sentences है, इसको बार-बार प्राक्रिस करेंगे, आप आसानी से Kannada बाशा समझ पाएंगे, सीख पाएंगे, बोल पाएंगे फ्रेंट्स इतना समझ में आगे होगा एधिये वीडियो पसंद रहे तब लाइक बटन दबा दीजे और कमेंट में कर दीजे फिर अगले वीडियो मिलते है